दोस्तो फिल्म और टेलिविजन के दुनिया में बहुत से लोग अपनी किसमेतास माने आते हैं परन्तु उन में से कुछ ही ऐसे लोग होते हैं जो अपनी मन्जिल तक पहुँचने में काम्याब होते हैं उनी में से एक ऐसी एक्ट्रेस हैं जिनोंने बहुत ही काम उम्रू और समय में अपने अभिने से लोगों के दिलों में अपनी जगा बना ली फिर चाहे वो बॉलिवुड फिल्म नील बटे सननाटा की अप्पू का गिरदार हो या फिर 2019 के टीवी सीरिल नाटी पिंकी की लंबी लव स्चोरी में उनके द्वारा निभाया गया पिंकी का गिरदार जी हाँ दोस्तो हम बात कर रहे हैं रिया शुकला की जिन्होंने काफी कम समय में वो मुकाम हासिल कर लिया है जो बहुत ही कम लोग हासिल कर पाते हैं रिया शुकला को सब प्यार से परी के नाम से भी बुलाते हैं दोस्तो उनका जनम एक चनवरी 1998 को गुरुवार के दन इंद्रानगर लखनव में हुआ था वो एक मिडल क्लास हिंदू ब्रामिन फैमिली से बिलॉं करती हैं उनके पिता सुषील कुमार शुकला लखनव के विधान भवन में इंप्लोई हैं और उनकी माता माधुरी शुकला होममेकर हैं उनके दो बड़े भाई और एक छोटा भाई भी है दोस्तो रिया ने अपनी शुरुआती बढ़ाई लखनव के MKST इंटर कॉलेज से की इसके बा में लाइफोके पर प्रसारत होने वाले टीवी रियालिटी शो हिंदुस्तान के हुनरबास में एक कंटेस्टेंट के रूप में की थी इसके बाग उन्होंने ZTV के डांस रियालिटी शो दांस इंडिया डांस में पार्टिसिपेट किया रिया शुकला ने वर्ष 2015 की बॉलि किया गया और उसी साल यानि 2016 में उन्होंने बॉलिवुड फिल्म नील बट्टे सन्नाटा में अप्पो का किरदार ने भाया जिसके लिए उन्हें स्टार स्क्रीन बेस्ट चाइल्ड आर्टेस्ट अवाद से नवाजा गया दोस्तों इंट्रेस्टिंग बात ये है कि रिया इसन हारीकेंस में एक कला निर्देशक के रूप में काम किया जो कि सवस्क्रिस्टाव द्वारा निर्देशित एक लगू फिल्म है इसके अलावा वर्ष 2018 की बॉलिवुड फिल्म हिच की और 2019 की बॉलिवुड फिल्म थर्ड आय जैसी कई बॉलिवुड फिल्मों में दोस्तो चार फीट दस इंच लंबी रिया को ट्रावलिंग और डांसिंग बहुत पसंद है तो दोस्तो आज के लिए बस इतना ही आपको हमारा वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बिताइएगा रिया शुक्ला से जुड़ी कोई अन्य जानकारी हो तो हमे जरूर शेयर करिएगा आपसे मुलाकात होगी फिर किसी परस्नालिटी के साथ हमारा साथ देने के लिए शुक्रिया एंड टेक केर